Hello दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में आपसबी को ये बताने वाला हूppen कि पर screenshot कैसे लिया जाता है यह दोस्तों हमारा जो है सेमसंग का मोईल है तो इसमें जो है मैं आप सभी को screenshot लेकर दिखाने वाला हूं दो तरीके जो है मैंने यहां पर जाने हैं तो सबसे पहला तरीका यह बहिए किसिंपल आपको जो है यहां पर जो आवाज कम करने वाली बटन रहती है उसको और पावर बटन जिसको हम ब्लॉक बटन कहते हैं इन दोनों को एक साथ दबाएंगे तो यहां पर screenshot जो है आ जाता है यह देखिए यहां पर screenshot लिया जा चुका है एक बाद फिर से मैं लेकर दिखा देता हूं यहां पर जो हम केकुलेटर ओपन कर लेते हैं औ तो इसको कैसे लिया जाएगा तो उसके लिए नोटिफिकेशन को नीचे करना है कुछ इस प्रकार से और screenshot वाले option को सबसे पहले तो add करने के लिए आपको बगल में चले आना है और यहां पर प्लस का आइकन दिखाए दे रहा होगा इस पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करे इसके बाद आपको कर देना है back आप अद COM करने के बाद जो जबभी आपको कोई भी screenshot लेना रहे तो आप सिंपल यहीum पर कर दीजी क्लिक तो यहां पर एक screenshot लिया जा चुका है और यहां पर जर हम प्ले स्क्रीश पर लेना है तो यहां पर चले आना है यहां पर टेक. इस क यह देखिए फोटोज में चले जाते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने इतना सारा स्क्रीन सॉर्ट लिया था ठीक तो कुल मिलाकर इस तरीके से आप सैमसंग के मॉवाइल में स्क्रीन सॉर्ट ले सकते हैं वीडियो के वह इतनी थी पसंद आए तो लाइक करिएगा झाली कर दो सकते हैं